नमस्कार हमारे साथ हैं सीनियर साइंटिस्ट जो की जड़ी बूटियों पर काम कर रहे हैं और पिछले कई सालों से लगातार पहाड़ों पर हैं भट जी नमस्कार मैं डक्टर बिजय भठ हूं और मैं जड़ी बूटी सोथ सेस्थान कोपश्वर में हमारा डारेक्टरीट है मैं वहाँ पर सीनियर साइंटिस्ट हूँ और आज यहाँ पर विसेस कर जो कॉडिसेप्स हमारा मश्रूम है, मेडिसनल मश्रूम है, उसके मुझे यहाँ पर इन्वाइट किया गया है लेक्चर देने के लिए डग साब कितने दिनों से आप इस फिल्ड में है और जो उपर की जड़ी बूटी है और खास कर जो कीड़ा जड़ी कही जाती है, इसके बारे में थोड़ा सा प्रकाश डाली है मैं पिछले 30 सालों से हाई अल्टिटूट में काम कर रहा हूँ और कीड़ा जड़ी पे अभी जैसे मैं आपको यह बता दूँ, यह कीड़ा जड़ी है अगर आप इसको देखना चाहें, इसको कीड़ा जड़ी सबसे पहले ते क्यों बोलते हैं कीड़ा जड़ी यहाँ पे कि इसने पिछले 20 साल में उत्रा खंड के अंदर पिथारगाड और चमूली और बागिश्वर में कुछ-कुछ माइने तक इन जगहों पे इन जन्पदों में इसने एकोनोमिलिक रिवोलिशन लाया है, लोगों की मतलब हजारों लोगों को इकोनोमिक्स बहुत अची बनी ह है इससे, और लोग मतलब जिनके पास पैसे नहीं थे, जिनके पास रोजगार नहीं था, उन्होंने इससे बहुत अच्छा पैसा कमाया है, और अभी भी एड़ परजेंट भी ये एक बहुत बड़े रोजगार का साधन हमारे हाई अल्टिट्यूट का बनावा बिसिस का प पूलिस पकड़ लेती है, तो यह क्या इसको क्या आप जो नॉर्मल जड़ी भूटियां है, उस तरह से इसको यूज नहीं कर सकते हैं, नहीं, देखिए आपने बहुत अच्छा प्रस्न किया है, और मेरा यहाँ पर जो लेक्चर का तरीका है, जो लेक्चर देने का मैन जिसकी पॉलिसी ए टू जेट बनी हुई है, इसमें कहीं भी इलिगल की बात नहीं आती है, बन पंचायत के छेतर चैनित किये गए हैं, वहाँ से आप इसको कलेक्ट कर सकते हैं, उसमें पूरी नियमावली बनी हुई है, उसी नियमावली के बारे में मैं लोगों को बताने किसान को जो किसान, सपोज में किसी बन पंचायत का वहां का रहने वाला हूँ, मेरे को अपना रजिस्टेशन कराना पड़ेगा बन पंचायत में, उसके लिए मुझे उसकी फीस देनी पड़ेगी, उसके बाद जब मैं कलेक्शन करूँगा तो पर सौ ग्राम मुझे एक उसके बन पंचायान कारी नहीं है, लोग अवेर नहीं, लोग अवेर नहीं है, अगर इसके रट की बात की जाये तो काफी महांगा कहasternे है, जो इससमय है इसका रेट ओन कैसे आप 15, क्यों पंदरा क्यों पंदरा कैसे आप बोलेंगे, कुस पीस ऐसे होते हैं, जो बाइस हो करीब एक किलो में चड़ते हैं जैसे मैंने भी आपको दिखाई यह बहुत अच्छा किसम का पीस है तो बाइस सौ पीस जो एक किलो में चड़ने वाला होगा वह पंद्रह लाख रुपिया कुछ तो इसके आसपास इसका रेट रहता है और अगर पर पीस की बात करें आप तो जो यह कलेक्शन करते हैं तो पांसो रुपिया मिनिममम एक पीस का मान दीजिए अपकी डाक साब इसका जो मेडिकल विओग है वो क्या-क्या है कहुन कहुन सी बियां बिमारियों में काम आता है मोटा मोटा कैंसर है डाइबिटीज है सारी बिमारिया लेकिन मैं मोटा मोटा एक आपको बता देता हूं कि यह बॉड़ी को ओवरॉल कर देता है और जब किसी भी आदमी की बॉड़ी डिटॉक्सिफाई हो जाती है तो उसके बाद उसके सरीर में कोई रोग नहीं रह जात यह थोड़ा सा यह प्रॉब्लम यहां पे है अधर्वाइस इस से ज़्यादा इफेक्टिव अभी तक का सबसे कॉसली और सबसे इफेक्टिव मेडिसनल हर बे हाई अल्टिकरी हमालाएगा अभी तक का तो यह थे हमारे साथ डाक साब डाक साब आपको बहुत बहुत दन्वादा आरे यह आपके हैं आपके हैं